3D thumbnail आप कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं विदाउट स्किल। जी हाँ, Chatgpt ओपन एआई के थ्रू मैं आज आपको बताऊंगी थंबनेल बनाना। 3D में कोई भी स्टोरी क्रिएट करें, एजुकेशनल वीडियोस हो, ब्लॉगिंग हो या व्लॉगिंग हो या विज़िट के लिए कोई भी वीडियोस हो, आप हर तरह का थंबनेल जो है वो अपने एंड्रॉयड में 3D में डिज़ाइन कर सकते हैं और उनको यूज़ कर सकते हैं। आए एक अच्छा थंबनेल बनाने के लिए हमें क्या करना होगा। Chatgpt से रिलेटेड तो आप जानते हैं कि ये एक एआई टूल है जिसके थ्रू आप हर चीज़ सर्च कर सकते हैं और अपनी सॉल्यूशंस जो हैं वो प्रॉब्लम्स की सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले Chatgpt को ओपन करेंगे और इसमें आप वो सर्च करेंगे जो आपको थंबनेल चाहिए, यानी कि एक कुछ अच्छे से वर्ड्स चूज़ करेंगे जिनके थ्रू आप एक अच्छा थंबनेल बना सकते हैं। जी हाँ, Chatgpt के थ्रू थंबनेल बनाने के लिए आपको Chatgpt को ओपन ही करना पड़ेगा और उसके न्यू चैट वाले पार्ट पे क्लिक करें और चैट करें। अब मैंने कोई भी थंबनेल बनाना है, जैसे कि मैं एजुकेशनल थंबनेल बनाना चाहती हूँ या मैं थंबनेल बनाना चाहती हूँ अपनी वीडियोस का, एनिमेटेड वीडियोस का, जैसे कि मैं कोई स्टोरी है कालू कौवे की कहानी, तो उससे रिलेटेड मैं कोई भी कहानी का थंबनेल बनाऊंगी। तो मैंने क्या करना है, अगर आपको उर्दू में टेक्स्ट करना है उर्दू में करें, इंग्लिश में करना है इंग्लिश में करेंगे, आपकी बात को समझ आता है। आपने सबसे पहले उर्दू का बोर्ड जो है वो ओपन कर लेना है। तो यहाँ से मैं लिखूँगी कालू कौवा और बारिश, बारिश उन्वान कहानी है। इसको मैं बता रही हूँ कि मेरे कहानी का जो उन्वान है वो कालू कौवा और बारिश है, बारिश की कहानी है, बारिश और बारिश मेरी कहानी का उन्वान है। मैं इसको अच्छे से समझाती हूँ, आपके अपने वर्ड्स के ही थ्रू ये काम करता है। उन्वान है, कहानी का उन्वान है। मैं इसका थंबनेल बनाना चाहती हूँ, ठीक है, ठीक है। अब मैंने इसको बता दिया है, अब ये मुझे कुछ कर कर बताएगा सर्च करके कि तसव्वुर करने के लिए अट्रैक्टिव थंबनेल आपके लिए बच्चों वाला है, मेरी मदद करने के लिए मैं यह चंद आइडियाज़ पेश कर रहा हूँ। बारिश का मंज़र, एक ज़्यादा छठी की तस्वीर जहाँ पे बच्चे उम्मीदवाराना नज़र आ रहे हैं, ठीक है। इसने मुझे बताया, ये मुझे थंबनेल बता रहा है, इसको मैं कहती हूँ इन इंग्लिश में गाइड करें। तो ये देखें, इन्होंने मुझे एक अच्छा सा आइडिया दे दिया। अब इसमें से कोई भी जो इसने मुझे सजेशंस दिए हैं, इनमें से कोई भी एक पार्ट मैं चूज़ करूँगी और उसका जाकर मैं सर्च करूँगी अपने थंबनेल के लिए। इसको मैं सिलेक्ट करूँगी और यहाँ से ये सिलेक्ट करती हूँ, कॉपी कर लूँगी। अब ये कॉपी होने के बाद अब मुझे क्या करना है, अब मुझे चलना है अपने न्यू टैब में और इधर मुझे लिखना है लेक्सिका ए आई, इसके थ्रू मैं अपना Thumbnail बनाऊंगी। और इधर मुझे अब क्या करना है, सर्च करना है सबसे पहले जनरेट करने के लिए। यहाँ पर अब मुझे क्या करना है, अब मुझे कह रहे हैं कि मैं पहले इसको साइन इन साइन अप करूँ, यानी कि इसमें अकाउंट बनाऊँ। तो मैंने गूगल के थ्रू जो है इसको कंटिन्यू कर लेना है, कंटिन्यू विद गूगल। तो ये पेड है, मंथ का एट डॉलर है। आप इसको फ्री में जो यूज़ करेंगे तो ये आपको सिर्फ पाँच से छः से आठ आपको देगा, जिसमें आप सर्च करेंगे और उतने ही आप यूज़ कर सकेंगे। अब यहाँ पर मैं लिखती हूँ, अब ये ठीक है। अब मैंने क्या करना है, इसको मैंने जनरेट करना है। जनरेट करने से पहले इसकी डायमेंशन जो है वो मैंने सेट कर देनी है। ये देखिए यहाँ से कि आपको किस साइज़ में चाहिए, हमें यूट्यूब साइज़ में चाहिए तो ये ठीक है। टेक्स्ट भी है, आप इसमें इसका जो भी कलर वगैरह ये भी सर्च कर सकते हैं आप करना चाहते हैं। अब मैं इसको जनरेट करती हूँ। जनरेट करने के बाद ये अपना काम स्टार्ट कर देगा और कुछ ही देर में मेरे पास जो है मेरा Thumbnail आ जाएगा। तो इस तरह से काफ़ी ज़्यादा से आपने जब बहुत अच्छे से आपने अपनी इमेजेस को लेना है तो उसको आपने लिखना है। तो ये देखिए इन्होंने मुझे जो Thumbnail दिए हैं वो चिल्ड्रन के थ्रू दे दिए हैं, लेकिन मेरी कहानी क्या थी, क्रो वाली थी। तो मुझे क्या करना है, इसमें इन्होंने चिल्ड्रन बताया, चिल्ड्रन नहीं, यहाँ पे मुझे लिखना है बर्ड्स, ठीक है। चिल्ड्रन की जगह विद अ चाइल्ड नहीं, birds, cartoon birds are they bidding for enjoying ठीक है। यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, जहाँ पे मैंने चिल्ड्रन लिखा है कार्टून बर्ड्स। सर्च करना आपका अपना काम है और इसका काम है देना। अब ये मुझे यहाँ से अब देगा और मैं इनको डाउनलोड करके अपना बहुत ज़्यादा अच्छे से यूज़ कर सकूँगी और अपनी इमेजेस में इसको लगा सकूँगी। थोड़ा टाइम दें इसको। तो यहाँ पर आप देखें कितना इंटरेस्टिंग सा उसने मुझे Thumbnail बनाकर दे दिया है। इसमें से कोई सा भी जो Thumbnail है वो मैं यहाँ से ले सकती हूँ और इसको यहाँ से इस तरह से मैं इसको डाउनलोड करूँगी। डाउनलोड करने के बाद इसका यूज़ जो है वो मैं Pixeilab में भी कर सकती हूँ और अपना picture editing, picture editor application I B इसमें डिफरेंट में मैं इसको अपना को सीन्स को बना सकती हूँ। तो इस तरह से आपने बनाना है। बाकी काम जो है टेक्स्ट जो है वो आपने अपना Pixeilab में दे देना है, तो बाकी काम वहाँ कर लेते हैं।
अब आपने पिक्चर एडिटर एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद आपने ये Thumbnail यहाँ पर ले आना है, यानी कि आप कार्टून सीन बना रहे थे उसके लिए आपको Thumbnail की ज़रूरत थी। अब आपने क्या करना है, इसको क्रॉप पे क्लिक करना है और इसका रेशियो सिक्सटीन रेशियो नाइन करना है और इसको यहाँ से इस तरह दिखा देना है और ओके करना है। अभी आपकी तस्वीर जो है वो सही हो जाएगी और अब आपने इसकी डायमेंशन के हिसाब से इसको यहाँ पे सेट कर लेना है। सेट करने के बाद अब आपने टेक्स्ट देना है। टेक्स्ट देने के लिए भी आप Chatgpt से हेल्प ले सकते हैं कि आप कैसा टेक्स्ट लिखें। तो यहाँ से मैंने लिखना है कार्टून स्टोरी या कार्टून बर्ड, जो भी आपने, मैं बस आपको आइडिया दे रही हूँ। इस तरह से लिखने के बाद यहाँ पर आपने रखना है और इसका कलर और इसका जो फ़ॉन्ट है वो आप यहाँ से चेंज करेंगे। इसके टेक्स्ट पर आपने क्लिक करना है, ए पे क्लिक करना है और यहाँ से इसको कलर दे देना है। कलर देने के बाद यहाँ से आपने इसको स्ट्रोक देना है, बैकग्राउंड देना है, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो यहाँ से इस तरह से, तो ये अब आपके पास यहाँ पर इस तरह से आ गया और इसको आप यहाँ पर रख सकते हैं और इसका शेडो वगैरह ये दे सकते हैं और इसको सेव करके आप अपने यूट्यूब पर लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप एक अट्रैक्टिव Thumbnail जो है विदाउट स्किल बना सकते हैं Chatgpt ओपन एआई के थ्रू। और जो आपने लेक्सिका एआई यूज़ किया है, इसमें आप हमने जो Chatgpt में सर्च किया था वो इसलिए किया था कि हमें वर्ड्स की सही से समझ आ जाए। आप जिस तरह से आप लिखेंगे Cartoon Character तो वो कुछ और बताएगा, आप लिखेंगे कैरेक्टर्स कार्टून तो वो कुछ और तस्वीरें देगा। तो इसलिए हम हेल्प लेते हैं, नहीं तो आप अपनी ही लैंग्वेज में अपने Chatgpt को ना यूज़ करके हुए भी लेक्सिका पे सर्च कर सकते हैं और आप उसमें अपनी इमेजेस लगा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपने एक अच्छा Thumbnail बनाना सीख लिया। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कुछ पूछना चाहें तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।